किसी को फोड़े खूंसियां बहुत निकलती हैं, उन्में पस पढ़ जाती हैं, मबाद पढ़ जाती हैं और जगा जगा होने लगते हैं, एक जगा ठीक होता है, दुसरी जगा हो जाता है, और ये कही बार ऐसी जगे निकलते हैं। थाइपर या अंडराम्स के आसपास इस जगा निकलते हैं उनके लिए एक ऐसा नो उसका बतारों जो बहुती कम समय में आप बिल्कुल इसको जड़ से खतम कर सकते हैं दुबारा ये कभी नहीं होगी कई बार ऐसा होता है एक जगे से खतम हो जाती है लेकिन दूसरी जगा फ होंसी है उसकी जगा लगाकर पट्टी बांद कर सोजाएं पूरे दिनuse को लगाए ने दे मातर एक ही बारी में बिल्कुल पिट होताद चला जायगा और दो से तीन पट्टी में बिल्कुल ही खतम हो जाएगा और इसके साथ काली-जीरी आती आती है आसानीko बी पीस लें पोर्टर बना ले और एक एक चमब सुभशाम पंदरे से 20 दिनिया महीने भर भी ले लें कोई टिकत नहीं होगी आपको ये सबसे अच्छा रक्त शोदक होता है कोलेस्टोल का बढ़ना जहां तक है खुद की अपनी लापरवाई के कारण होता है ये जो हम बाहर का खान पान करते हैं बाहर का तला फला खाते हैं मीट अंडे का परियोग करते हैं मीट अंडा बिल्कुल त्याग दें आप मचली इसमें खा सकते हैं वो नकसान नहीं करती बागी चलिए मैं एक ऐसान उसका बता रहा हूँ जिससे आप कुछी समय में विदाउट मेडिसीन आप इससे अपना कोलेस्टोल बिल्कुल ठीक कर सकते हैं चाया वो ट्राइगलासराइट बढ़ा हुआ हो आपका वियल डियल कोलेस्टोल बढ़ा हो या फिर सिरम कोलेस्टोल बढ़ा हुआ हो इसके लिए आपको सुबह खाली पेट सबसे पहले दो लस्टन की कलिया लेनी है उसको अच्छी तरह से चबा कर गुनगोना पानी पिना उपर से दूसरा अलसी के बीज लाकर बिल्कुल बारिक पीज ले एक एक चम्मस सुबह शाम खाना खाने के बाद या खाली पेट कैसे भी ले सकते हैं गुनगोने पानी के साथ बस इससे बहुती कम समय में आपका कोलेस्टोल लेवल बिल्कुल ठीक हो जाएगा बागी कोई अगर ये नहीं कर सकता तो बनी बनाई उसे दी आती है अरजुना रिश्टाप किसी भी कमपनी की ले सकते हैं अरवेधिक है प्योरली नैचुरल है कोई साइड इफेक्ट नहीं अरजुना इफेक्ट नहीं टिन डककन बराबर पानी की मात्रा में तीन डककन दवाई एट बाध तीन डककन पानी के साथ खाना खाने के आधे गंटे बाद लेले सर्दियों के मोसम में जोड़ों का दर्द बड़ा परेशान करता है लोग वाग रोज पेंकिलर लेते हैं जादे क्या करते हैं? किसी डॉक टोक्टरों को दिखा देते हैं ओग कैल्सिम की कमी बता देता है बिना चरैक अप करें सुरूब करतें पस बेन किलर लेना बिल्गुल बोल जाएंगे आप और चुम अंतर बागी हसते रहो मुस्कुराते रहो और खुश रहो कोई हाई बीपी से परेशान है बहुत से ऐसे भी होते हैं कि उनका हाई और लो होता रहता है जब उनका लो हो जाता है तो वो थोड़ा उसका काम करेगा आप परियोग करें बिल्कुल ही चड़ से खतम हो जाएगे आपकी दिक्कती दो गिलास पानी ले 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 उसके अंदर डाल चीनी डालनी है 10 गिराम यानि कि एक बड़ी चमच और उसमें 10 से 15 गिराम गुड डालने गुड उसके अंदर डालका अच्छी त बिल्कुल ठीक हो जाओ गया बकी खुस रहो स्वस्त रहो हस्ते रहो मुस्कुराते रहो चहरे पर होने वाले कील मुहासों के निशान या दाग दब्बे या जाईयां आजाना इसके लिए पहले भी मैंने एक विडियो बनाई थी लेकिन बहुत सो कमेंट ऐसा है कि हम कैसे बनाए क्या करें या एलो वीरा नीबू गुलाब जल विटामिनी के अफसुल यही मिलाना था बस खेर छोड़िये मैं उन सब के लिए एक बना बनाया ओयल ऐरवेदिक ऐसा बता रहो जिससा कुछी समय में जो भी आपके चैरे पर दाग धब्बे हैं चाहे वो कील मुहासक आप किसी भी कंपनी का ले ले आपको ओनलाइन भी मिल जाएगा और उसको अच्छी तरह से रात को सोते समय चेहरा वोश करके पोच कर अच्छी तरह से अच्छी तरह से हलक हलके हाथों से मसाज कर ले जहां भी है दाग धब्बे चेहरे पर जाईया है कहीं भी कैसा भी पी फंच्टा समय चेहरे र समुम्नुण कर ले लेता है कहीं दव